आप किसको लगा, काशी में प्रताप मुकुट नाम का राजा राजय करता था, उसके वज्र मुकुट नाम का एक बेटा था, एक दिन राजकुमार दीवान के लड़की को साथ लेकर शिकार खीलने जंगल गया, गूंते गूंते उन्हें तालाब मिला, उसके पानी में कमल ख वो मंदिर में दर्शन करके बाहर आये तो देखते क्या है कि तालाब के किनारे राजकुमारी अपनी सहेलियों के साथ स्नान करने आई है दिवान का लड़का तो वही एक पेल के नीचे बैठा रहा पर राजकुमार से न रहा गया वो आगे बढ़ गया राजकुमारी ने उस गई उसके जाने पर राजकुमार निराश हो अपने मित्र के पास आया और सबहाल सुना कर बोला मैं इस राजकुमारी के बिना नहीं रह सकता पर मुझे न तो उसका नाम मालूम है न थिका न वो कैसे मिलेगी दिवान के लड़के ने कहा राजकुमार आप इतना घबराए नहीं वो सब कुछ बता गई है राजकुमार ने पूछा कैसे वो अब बोला उसने कमल का फूल सिर से उतार कर कानों से लगाया तो उसने बताया कि मैं करनाटक की रहने वाली हूँ दाट से कुत्रा तो उसका मतलब था कि मैं दंतबात राजा की बेटी हूँ पाव से दबा नाटक देश में ले चलो दोनों मित्र वहां से चल दिये गूनते फिरते सेर करते दोनों कई दिन बाद वहां पहुँचे राजा के महल के पास गए तो एक बुलिया अपने द्वार पर बैठी चर्खा काती मिली उसके पास जाकर दोनों घोलों से उतर पड़े और बोले मा सामान पीछे आ रहा है हमें रहने को थोड़ी जगह दे दो उनकी शक सूरक देखकर और बात सुनकर बुलिया के मन में ममता उमड़ाई बोली बेटा तुम्हारा घर है जब तक जी में आये रहो दोनों वही ठहर गए दिवान के बेटे ने उससे पूछा माई तुम क्या कर ख timer टी बूरी हो जाने से अब घर में रहती हूं राज्या खाने पीने को दे देता है दिन में एक बार राजकुमारी को देखने महल में जाती हूं राजकुमार ने बुळया हुनकर हाथों में चंदन लगा कर उसके गाल पर तमाचा मारा और कहा मेरे घर से निकल जा बुलिया ने घर आकर सब हाल राजकुमार को कह सुनाया राजकुमार हक्का बक्का रह गया तब उसके मित्र ने कहा राजकुमार आप घबराएं नहीं उसकी बातों को समझें उसने देसों उंगलिया सफेद चंदन में मारी इससे उसका मतलब यह है कि अभी दस रोज चांदनी के हैं उनके बीतने पर मैं अंधेरी रात में मिलूगी दस दिन के बाद बुलिया ने फिर राजकुमारी को खबर दी तो इस बार उसने केसर के रंग में तीन उंगलिया दुबो कर उसके मूँ पर मारी और कहा भाग यहां से बुलिया ने आकर सारी बात सुना दी राजकुमार शोक से व्याकुल हो गया दीवान के लड़के ने समझाया इसमें हैरान होने की क्या बात है उसने कहा है कि मुझे मासिक धर्म हो रहा है तीन दिन और थेहरो तीन दिन बीतने पर बुड़िया फिर वहां पहुंची इस बार राजकुमारी ने उसे फटकार कर पच्चम की खिलकी से बाहर निकाल दिया उसने आकर राजकुमार को बता दिया सुनकर दीवान का लड़का बोला मित्र उसने आज रात को तुम्हें उस खिलकी की राह बुलाया है मारे खुशी के राजकुमार उच्छल पड़ा समय आने पर उसने बुढिया की पोशाक पहनी इत्र लगाया हथियार बांधे दो पहर रात बीटने पर वह महल में जा पहुँचा और खिलकी में से होकर अंदर पहुँच गया राजकुमारी वहां तयार खड़ी थी वो उसे भीतर ले गई अंदर के हाल देखकर राजकुमार की आखे खुल गई एक से एक बढ़कर चीजे थी रात भर राजकुमार राजकुमारी के साथ रहा जैसे ही दिन निकलने को आया कि राजकुमारी ने राजकुमार को छिपा दिया और राथ होने पर फिर बाहर निकाल लिया इस तरह कई दिन बीट गए अचानक एक दिन राजकुमार को अपने मित्र की याद आई उसे चिंता हुई की पता नहीं, उसका क्या हुआ होगा। उदास देखकर राजकुमारी ने कारल पूछा तो उसने बता दिया, बोला, वह मेरा बड़ा प्यारा दोस्त है, बड़ा चतुर है, उसकी होशियारी ही से तो तुम मुझे मिल पाए हो। राजकुमारी ने कहा, मैं उसके लिए बड़िया बड़िया भोजन बनवाती हूँ, तुम उसे खिला कर तसल्ली देकर लोटाना, खाना साथ में लेकर राजकुमार अपने मित्र के पास पहुचा, वे महीने भर से मिले नहीं, थे, राजकुमार ने मिलने पर सारा हाल सुना क कहा कि राजकुमारी को मैंने तुम्हारी चतुराई की सारी बाते बता दी है, तभी तो उसने ये भोजन बना कर भेजा है, दीवान का लड़का सोच में पढ़ गया, उसने कहा, ये तुमने अच्छा नहीं किया, राजकुमारी समझ गई कि जब तक मैं हूँ, वो तुम्ह अपने बस में नहीं रख सकती, इसलिए उसने इस खाने में जहर मिला कर भेजा है, ये कहकर दीवान के लड़के ने थाली में से एक लड़ू उर्था कर कुत्ते के आगे डाल दिया, खाते ही कुत्ता मर गया, राजकुमार को बड़ा बुरा लगा, उसने कहा, ऐसी स्त्री से भगवान बच्चा है, मैं अब उसके पास नहीं जाओंगा, दीवान का बेटा बोला, नहीं, अब ऐसा आउपाई करना चाहिए, जिससे हम उसे घर ले चलें, आज रात को तुम वहां जाओ, जब राजकुमारी सो जाए तो उसकी बाई जांग पर त्रिशूल का निशा में बेचाओ, कोई पकड़े तो कह देना कि मेरे गुरू के पास चलो और उसे यहां ले आना, राजकुमार गहने लेकर शहर गया और महल के पास एक सुनार को उन्हें दिखाया, देखते ही सुनार ने उन्हें पहचान लिया और कोतवार के पास ले गया, कोतवार ने महराज, मैं मसान में काली 14 को दाकिनी मंत्र सिद्र कर रहा था कि दाकिनी आई, मैंने उसकी गहने उतार लिये और उसकी बाई जांग में त्रिशूल का निशान बना दिया, इतना सुनकर राजा महल में गया और उसने रानी से कहा कि पदमावती की बाई जांग पर देखो क की त्रिशूल का निशान तो नहीं है। रानी देखा, तो था, राजा को बड़ा दू, खा हुआ। बाहर आकर वह योगी को एक और ले जाकर बोला, महराज धर्मशास्त्र में खोट इस्त्रियों के लिए क्या दंध है। योगी ने जवाब दिया, राजन, ब्राहमन, गव, स्त्री, लड़का और अपने आस्रे में रहने वाले से कोई खोटा काम हो जाए तो उसे देश निकाला दे देना चाहिए। ये सुनकर राजा ने पदमावती को डोली में बिठा कर जंगल में चुलवा दिया। राजकुमार और दिवान का बेटा तो ताक में बैठी ही थे राजकुमारी को अकेली पाकर साथ ले अपने नगर में लोट आया और आनम से रहने लगे। इतनी बात सुना कर बेटाल बोला, राजन, ये बताव की पाप किसको लगा है। राजा ने कहा,